देवी देवता गंधर्व, चारण आदि सभी शक्तियाँ समाहित होकर के जिसके पास जो अध्ययन था, सबने राम मही श्री रामचरित मानस का दिव्य ग्रंथ कलयुग में हम सबको पार होने के लिए दिव्य ग्रंथ हम सबको बाबा गोस्वामी प्रसाद जी दे के गए कि अध्ययन करो, हमारे जीवन में कभी अंधेरा नहीं आएगा, ये मैं आपको गारंटी देता हूँ। बस रामचरित मानस के हवाले, रामचरित मानस के हवाले हो जाइए और उस हवाले को हवाले में रह करके अपने अध्ययन में लाइए, तुम्हारे घर में कलयुग का प्रभाव नहीं पड़ेगा, तुम्हारे लिए सतयुग त्रेता निरंतर बना रहेगा, जो मैं गारंटी देता हूँ। तुम्हारे घर में कलेश नहीं रहेगा। ऐसा मेरा, मेरा स्वयं की अनुभूति मुझे पूज्य गुरुदेव भगवान के द्वारा प्राप्त हुई थी और उसका मैंने लाभ उठाया। पण्डोखर धाम में निरंतर श्री रामचरित मानस का पाठ चल रहा है, बरहा में भी पाठ चल रहा है, अन्य अन्य जगह के ब्राह्मण लोग समय समय पर रामचरित मानस का पाठ अखंड चल रहा है। ये सब हनुमान जी की कृपा है। दरबार में जो आए हुए भक्त हैं, आप लोग प्रवचन सुनने नहीं आए, ये मुझे पता है। आप तो ये देखने आए कि हमारा पर्चा बन जाए और मेरा काम कब हो जाए, हमें क्या करने रामायण से और हमें क्या करने प्रवचन से और हमें क्या करने सनातन धर्म से, भाड़ में जाए, बस मेरा काम हो जाए। लेकिन हम भी कहते हैं कि तुम्हारी बुद्धि कुबुद्धि भाड़ में जाए, पर्चा भाड़ में जाए, लेकिन तो हमारी बात सुन लो, कुछ तो हो जाए। तुम्हें सद्बुद्धि एक परसेंट भी आ गई, हमारा पर्चे का महत्व पूरा हो गया। क्योंकि हमें पता है कि आप मुझे जबरदस्ती के झेल रहे हो। दो घंटे जो भजन कीर्तन हुए उसको जबरदस्ती के झेल रहे हो। अरे ये जल्दी से बंद हो जाते तो आज नंबर आ जाता, खास में कल घर चला जाता। सही बोल रहा हूँ, हंसो खूब हंसो, हम तो पता है ऐसा ही है। लेकिन हमें भी पता है कि तुम मुझे झेल रहे हो और हम तुम्हें झेल रहे हैं। तुम मुझे पका रहे हो, हम तुम्हें पका रहे हैं, मुझे पता है। लेकिन तुम्हारा हुआ पका हुआ व्यक्ति मैं हूँ, इतना आपको पका रहा हूँ कि कुछ भी पक गए तो बन जाओगे। हमें, हमें आप सबको कार्बेट से नहीं पका रहा हूँ, मैं भगवान नाम की रसायन से पका रहा हूँ। वो रसायन से पका रहा हूँ कि ये पका हुआ फल खराब नहीं हो सकता। बाकी किसी प्रकार का पका हुआ फल हो खराब हो जाएगा, लेकिन राम नाम से जो पका हुआ होगा वो खराब नहीं हो सकता।
कोई बात नहीं, ताली ना भी बजाओ हमें कोई टेंशन नहीं। टेंशन तो उसे होता है जिसके सामने कोई होता नहीं। हमारे सामने तो आप 24 घंटे रहते हैं। मैं बंद कमरे में भी जाता हूं, वहां भी आप लोग मेरे साथ रहते हैं। मुझे लगता है इनके पर्चे बन जाएं। फिर एक मन में आता है जब पर्चा बन जाएंगे तो घर चले जाएंगे, फिर सामने कौन बैठेगा, तो हम सोचते हैं बैठे रहिए। आ, आज पूरे दुनिया में धर्म में ही चर्चा है, हर जगह राम राज्य की चर्चा है, हर जगह अयोध्या नाथ की चर्चा है। बड़े बड़े मॉल खाली हो गए, बड़ी बड़ी मार्केटें सजी थी वो खाली हो गई। इस समय भक्त लोग अयोध्या की गलियों में पड़ा है। बाबा हनुमंत लाल जी महाराज को ध्वज ले जाकर लोग अयोध्या नाथ के दर्शन कर रहे हैं। बड़े से बड़े मॉल खत्म हो गए, बड़े से बड़ी मार्केट लगाए रखे थे, दुकानें सजाए रखे थे, खत्म। मेरे राम राजा सरकार आ गए हैं, मेरे अयोध्या नाथ आ गए। मैं कहीं गया था, मैं नाम नहीं लूंगा, तो वहां के लोग बोले महाराज हमने ढाई करोड़ का ठेका लिया है, लेकिन यहां तो सब खाली पड़ा है, सब अयोध्या जा रहे हैं, क्या पैसा निकल आएगा मेरा? अब लोग कहेंगे कि गुरुजी भी धर्म विरोधी है। नहीं, धर्म विरोधी नहीं है। कुछ लोग इसी भाव से मठ मंदिर चलाते हैं, उनको मुंहतोड़ जवाब आप सबको देना चाहिए। आपको दान करना चाहिए, पुण्य करना चाहिए, रसीद कटवाना चाहिए, हुंडी में दान डालना चाहिए, ये अच्छी बात है। लेकिन आजकल हुंडियों का ठेका होता है कि एक करोड़ तुम आए, दो करोड़ आए तो हम आए, एडवांस ले लेते हैं। जैसे बैरियरों के ठेके होते हैं ना, ऐसे कुछ लोग हुंडियों का ठेका लेते हैं। उन लोगों से जब मेरी बात हुई तो बोले महाराज इस बार ढाई करोड़ का ठेका है, लेकिन सब अयोध्या जा रहे हैं, क्या महाराज ये पैसा निकल आएगा, मेरा तीन महीने का ठेका है। तो मैंने कहा कि भैया नियति साफ रखोगे तो भंडारा भरा रहेगा, और नियति में खोट होगी तो भाड़ी तो पड़ेगी। बचने का भाव होगा, बचाने का भाव होगा, देवताओं के साथ खिलवाड़ होगा तो देवता सब जानते हैं। लेकिन कुछ लोगों के लिए कहना चाहता हूं कि दिया के नीचे अंधेरा होता है। हमारे यहां ऐसे ऐसे लोग आते हैं, ऐसे ऐसे जगह से लोग आते हैं, मैं नाम नहीं लूंगा, जहां मैं जाने के लिए तरसता हूं कि एक बार उस मठ को, मंदिर को मैं प्रणाम करके आऊं। वहां के पुजारी कहते हैं महाराज सब कुछ है आपका दिया हुआ, बाबा ने सब दिया है, लेकिन एक काम नहीं हुआ मेरा। उन्हें क्या नहीं हुआ? बोले महाराज बच्चे नहीं है, दुनिया को यहां से हो रहे लेकिन हमको है ही नहीं।
हमने कि बाबा से नहीं मांगा, आप तो जानते हो बाबा हमसे बात तो करते नहीं, बोलते तुम रोज ही हैं। तो हमने कि फिर तुम मेरे पास क्यों आए? बोले गुरुजी क्या बताते हैं, लास्ट उपाय पूछ लेते हैं। तो हमने कि मेरी बाबा से बात हो गई है कि 23 अक्टूबर को बच्चा होगा। तो अभी 2023 में एक बहुत बड़े मठ के आचार्य थे, वहां के मुख्य पीठाधीश्वर थे, उनको 58 वर्ष शादी हो जाने पर जुड़वा पुत्र हुआ। तो ये तो दिया नीचे अंधेरा रहता है। और फिर बाबा ने उनका अहंकार खत्म कर दिया। ये मत सोच तू मेरे पास खड़ा है तो तू कहीं और नहीं झुकेगा, चल जा हनुमान बाबा को प्रणाम कर, वही तुम्हारा कल्याण करेंगे। अहंकार खत्म हो गया। मैं आप सबसे कहना चाहता हूं कि आप पण्डोखर सरकार के भक्त हो, हनुमान बाबा के भक्त हो, हाथीबान महाराज के भक्त हो, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप साधु संतों का अनादर करोगे, इसका मतलब यह नहीं कि आप किसी तीर्थ में नहीं जाओगे, इसका मतलब यह नहीं कि आप किसी मठ मंदिर को प्रणाम नहीं करोगे। ये गलत बात है। पण्डोखर सरकार का शिष्य और भक्त है, पूरे दुनिया में किसी भी जगह जाइए, वो दरबार पण्डोखर सरकार का ही है। किसी भी मठ मंदिर को प्रणाम करिए, पण्डोखर सरकार से हाथीबान महाराज को ही करोगे। जी मेरा, मैं आपको आश्वासन और विश्वास देता हूं। बस इतना है, आपकी श्रद्धा मजबूत होना चाहिए, आपको मन में विश्वास होना चाहिए, ईश्वर के प्रति समर्पण होना चाहिए, गुरु के प्रति समर्पण होना चाहिए। जब किसी डॉक्टर से लाभ नहीं मिलता तो क्या आप दूसरा डॉक्टर नहीं देखते? जब तक आपको सच्चा आपको इष्ट नहीं मिल जाएगा, सच्चा डॉक्टर नहीं मिल जाएगा, उस मरीज उस रोग का डॉक्टर नहीं मिल जाएगा, तब तक आपको लाभ नहीं मिलेगा। तो लाभ नहीं मिलता तो डॉक्टर बदलते, एडवोकेट बदलते, अधिकारी पदाधिकारी बदलते, नौकर चाकर बदलते, क्योंकि उसकी तलाश रहती है। यदि आपको लाभ नहीं मिलता तो आप डॉक्टर जरूर बदलो, लेकिन अपने घर के डॉक्टर से भी वापसी में आके परामर्श करो कि अमुक डॉक्टर ने ये बताया, डॉक्टर साहब ये दवा कैसी है, क्या आपके अध्ययन में आई, कभी प्रयोग में आई? तो वो डॉक्टर सच्चा डॉक्टर होगा, तो आपको डांटेगा नहीं, आपको मार्गदर्शन करेगा। और मैं कहता हूं कि दुनिया का कोई भी गुरु हो, कोई भी साधक हो, ये मत सोचो कि हमसे काम नहीं हुआ और हम शिष्य को नई रास्ता नहीं देंगे, और रास्ता देंगे तो ये हमारा शिष्य नहीं रहेगा। आप गलत कर रहे हो। सच्चा गुरु, सच्चा डॉक्टर, सच्चा सलाहकार आपको सलाह देता है। मैं एक छोटा सा आख्यान में आपको मार्गदर्शित करता हूं। अयोध्या के राजघराने में सूर्यवंश में हमेशा संतान ना होने की व्यवस्था बिगड़ी रही है, और उस व्यवस्था बनाने के लिए ब्राह्मण, द्विज, गुरु, आचार्य, संत, ऋषि महर्षियों ने समय समय पर सूर्यवंश चलाने का मार्गदर्शन दिया, और वो सूर्यवंश आज तक चल रहा है, जिसमें हमारे अयोध्या नाथ श्री राम जी महाराज हैं।